विडियो में हम विबिन प्रकार के परमानूओं यानि कि एटम्स और उन्हें बनाने वाले fundamental particles के बारे में जानेंगे। एटम्स वे छोटे-छोटे अंश हैं जो हमारे आसपास की दुनिया में सभी चीजों को बनाते हैं। वो हवा जिसमें हम सांस लेते हैं, जो खाना हम खाते हैं, जिन घरों में रहते हैं और ये स्क्रीन जो आपके सामने हैं, सब कुछ एटम्स से बना है। हलाकि हमारे आसपास की चीज़ें अपना रूप बदल सकती हैं, उन्हें पिगलाया, जलाया या तोड़ा जा सकता है, लेकिन इनके एटम्स नहीं बदलते हैं। ये छोटे लेगो ब्लोक्स की तरह होते हैं। जब आप कोई मॉडल बदलते हैं, तो एक लेगो हाउस लेगो कार में बदल सकता है, लेकिन बेसिक ब्लोक्स या एटम्स वही रहते हैं। हमें अभी तक लगभग 114 विबिन प्रकार के एटम्स के बारे में पता है। सबसे हलका है हाइड्रोजन और उससे कई गुना बड़ा है यूरेनियम। ऐसे मैटीरियल्स जो किवल एक ही प्रकार के एटम्स से बने हो, उनहें ऐलिमेंट्स काहा जाता है। और वो मैटीरियल्स जो अलग-अलग तरह के एटम्स से मिल कर बने होते हैं, उन्हें यौगिक या कमपाउंट काहा जाता है। जिनके नाम किसी और भाषा से लिए जाते हैं, जैसे की लेट का सिंबल PB. ऐसा इसलिए है क्यूंकि लेटिन भाषा में लेट को प्लमबम के रूप में जाना जाता है. अगर periodic table पर नजर डालें तो आप देखेंगे कि element के सिंबल का दूसरा letter हमेशा lowercase होता है. periodic table का निर्मान एक रूसी वेज्ञानिक और आविशकारक दिमित्री मेंदलीव दुआरा किया गया था. सन 1879 में उन्होंने सभी elements को उनके atomic mass के बढ़ते क्रम में जमाया और उन्हें अलग-अलग रोज में बाठ दिया, जिससे की समान properties वाल elements को एक ही ग्रुप में रखा जा स सके. ऐसा करने से मेंदलीव उन elements की properties को predict करने में सक्षम हो सके, जो तब तक खोजे नहीं गए थे. वैसे अगर हम सिर्फ atoms के बढ़ते size को ध्यान में रखें, तो periodic table को कभी खत्म ही नहीं होना चाहिए. लेकिन बहुत भारी atoms स्थिर नहीं होते और आसानी से तूट जाते है बिस्मत को आखरी स्थिर atom माना जाता है. इसका कारण ये है कि atoms छोटे particles से बने होते हैं. ये कौन से particles हैं? वीडियो को यहीं रोकें और सोचें. atoms, protons, neutrons और electrons से बने होते हैं. protons और neutrons atom के center में एक छोटे से nucleus में रहते हैं, जिसके चारों और सभी electrons चक्कर काटते हैं. एक electron का mass एक neutron या proton के mass के लगभग 1000 में हिस्से के बराबर होता है. तो इसका मतलब हुआ कि एक atom का लगभग सारा mass उसके center में केंद्रित होता है. क्यूंकि protons और neutrons का mass electron के mass की तुलना में बहुत बड़ा होता है, हम यह मान लेते हैं कि electron का mass मूलत जीरो है. elements को पहचाना जाता है, उनके nucleus में पाए जाने वाले protons के आधार पर. protons की संख्या कभी नहीं बदलती. इसका कारण यह है कि protons और electrons charged particles होते हैं. protons के उपर positive charge होता है, plus one, और electrons के उपर negative charge होता है, minus one. क्योंकि electrons atoms के nucleus के चारों और स्वतंत्र रूप से घूमते हैं, उनका किसी भी दूसरे atom के साथ आधान प्रदान किया जा सकता है, जिससे हमें उस element की chemistry के बारे में पता चलता है. एक charged atom को iron कहा जाता है. Neutrons charged नहीं होते. इससे वाकई में कोई फर्क नहीं बढ़ता है कि किसी atom के nucleus में कितने neutrons हैं. ये उसकी chemistry पर कोई प्रभाव नहीं डालते. लेकिन वो nucleus को एक साथ बांधने में मदद करते हैं, जिसमें अन्यथा केवल positive charge वाले protons होते हैं, जो एक दूसरे को repel करते हैं. एक ह कि physical properties बिलकुल समान होती हैं और ये एक ही तरह के reactions शो करते हैं. तो अब तक आप समझ गए होंगे कि atoms, protons, neutrons और electron से बने होते हैं? याद रखें, electrons का mass लगभग ना के बराबर है. protons और electrons charged होते हैं, लेकिन neutrons नहीं.